Hello friends, आज हम indian geography के अंतर्गत खनिजों से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे, जिसमें 2021 के नवीनतम आंकड़ों को शामिल किया गया है। यह टॉपिक Exam की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो चलिए शुरू करते हैं। जो फर्स्ट क्वेश्चन है, खनिज पदार्थों की दृष्टि से कौन सा भारतीय क्षेत्र अधिक समृद्ध है? तो छोटा नागपुर का पठार। जो छोटा नागपुर का पठार है, इसका विस्तार झारखंड, उड़ीसा वाले क्षेत्र में है। छोटा नागपुर के पठार को भारत का रूर प्रदेश भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि यह खनिजों की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। सेकंड क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक तांबे का उत्पादन किस राज्य द्वारा किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में लगभग इक्यावन प्रतिशत भाग पर, भाग का उत्पादन किया जाता है। इसकी जो प्रमुख खदान है तांबा उत्पादन के लिए, वो बालाघाट के मलाजखंड में अवस्थित है। जो तांबे से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट देखेंगे। तांबा जो है मानव सभ्यता द्वारा सबसे पहले प्रयोग में लाई गई धातु है। इसके जो साक्ष्य हैं हमें हड़प्पा सभ्यता में भी मिलते हैं। भारत में जो तांबे का सबसे अधिक उत्पादन है वो मध्य प्रदेश राज्य में होता है। लगभग 74% तो मलाजखंड खदान से ही निकाला जाता है, जो बाला बालाघाट जिले में अवस्थित है। और जो दूसरे स्थान पर है राजस्थान, जो खेतड़ी की खदान से इसके लिए प्रसिद्ध है। परंतु यदि आपको तावा, ता, भारत में तांबे का सर्वाधिक उत्पादक राज्य आए तो आप उसका सही आंसर होगा मध्य प्रदेश। परंतु यदि आपको तांबे का सबसे अधिक भंडारण वाला राज्य आए तो उसका सही आंसर होगा राजस्थान। फिर तांबे का सबसे अधिक भंडारण ये राजस्थान में होता है, जिसके लिए खेतड़ी की खान प्रसिद्ध है। परंतु यदि हम विश्व में बात करें तो विश्व में सबसे अधिक तांबे का उत्पादन है जो वो चिली में होता है, जो दक्षिण अमेरिका कॉन्टिनेंट का एक देश है चिली, वहाँ की जो चिकी कमाटा खान है वहाँ से होता है। तो आपको एक क्वेश्चन भी कई बार एग्जामों में पूछा जाता है कि चिकी कमाटा खान है वो कहाँ स्थित है और किस लिए प्रसिद्ध है, तो ये हम ज़रूर याद रखेंगे। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में सबसे अधिक हीरे का उत्पादन किस राज्य द्वारा किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर है मध्य प्रदेश राज्य में। जो मध्य प्रदेश राज्य है उसका पन्ना एवं सतना जिला है वो हीरे उत्पादन में भारत का सबसे प्रथम राज्य है और यहाँ पर हिनौता एवं मझगवां क्षेत्र है, वो प्रमुख हीरे उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो हीरे किस धा, किस धातु का अपर रूप है? तो हमें पता है हीरा और ग्रेफाइट है जो वो कार्बन के लिए प्रसिद्ध है। इसका जो राइट आंसर होगा वो कार्बन होगा। हीरे से संबंधित कुछ फैक्ट देखेंगे। हीरा सबसे कठोर अधातु है और ये सबसे कार्बन का सबसे शुद्ध रूप होती है। भारत में जो सबसे अधिक हीरे का उत्पादन एवं भंडारण है वो मध्य प्रदेश में है, जो हम बता चुके हैं। पन्ना एवं सतना जिला इसके लिए प्रसिद्ध है। दुनिया में यदि हम संपूर्ण विश्व की बात करें तो सबसे अधिक हीरे का उत्पादन है जो वो रूस में होता है, जबकि विश्व में सबसे अधिक यदि भंडारण की बात करें, हीरे के भंडारण की, तो वो दक्षिण अफ्रीका के किम्बरले खान है जो वहाँ होता है। तो या ये आप दोनों फैक्ट याद रखेंगे। यदि भारत का पूछा जाए तो उत्पादन एवं भंडारण में प्रथम राज्य है जो मध्य प्रदेश है, और यदि हम विश्व की बात करें तो उत्पादन में प्रथम देश है वो रूस है, और यदि भंडारण की बात करें तो दक्षिण अफ्रीका के किम्बरले क्षेत्र है या किम्बरले खान है वो हीरा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है और प्रथम स्थान पर आती है। यदि हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो विश्व में सोने का सबसे बड़ा उपभोक्ता देश मतलब कंज्यूमर कंट्री कौन सी है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है भारत। इससे पहले जो सबसे बड़ा उपभोक्ता देश था तो वो चीन था, परंतु यदि हम वर्तमान की बात करें तो भारत सबसे बड़ा उपभोक्ता देश है। आप देख ही सकते हैं कि भारत में गोल्ड ज्वेलरी को लेकर कितना क्रेज है। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सोने के उत्पादन के लिए कौन सा राज्य जाना जाता है? तो आपको पता है कर्नाटक जाना जाता है। कर्नाटक कर्नाटक है जो कर्नाटक की कोलार की खान, बन्नी हट्टी की खान, आपने के जी एफ मूवी ज़रूर देखी होगी जिसमें कोलार गोल्ड फील्ड के बारे में बताया गया है। तो जो सोना है, यदि हम उत्पादन की बात करें, भंडारण की बात करें, तो भारत में कर्नाटक राज्य अपना प्रथम स्थान रखता है। और ये जो सोना है, आपको पता ही है, सबसे बहुमूल्य धातु है और इसका उपयोग सिक्के एवं आभूषण बनाने में किया जाता है। परंतु यदि हम विश्व की बात करें तो सबसे अधिक सोने का उत्पादन है जो वो चीन द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो चांदी का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य द्वारा किया जाता है? तो चांदी का उत्पादन राजस्थान द्वारा किया जाता है। राजस्थान की जो जावर खदान है वहाँ इसका सबसे अधिक उत्पादन किया जाता है, लगभग 90% से भी अधिक। तो इसे कैसे याद रखेंगे? इसे छोटी सी trick के माध्यम से याद रखेंगे। जो राजस्थानी लोग होते हैं, महिलाएं होती हैं, वो सबसे अधिक चांदी के जेवरात पहने होती हैं। तो राजस्थान राजस्थान की जो जावर खदान है उसे हम चांदी के जेवर से कनेक्ट करेंगे। तो ऐसे ऐसे याद रखने की कोशिश करेंगे। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी धातु विद्युत की सर्वाधिक सुचालक है? मतलब सबसे अधिक कंडक्टिविटी किस धातु की होती है? तो चांदी की होती है। हमने देखा है जो सॉफ्टवेयर बनते हैं, मोबाइल देख लो, कंप्यूटर या लैपटॉप, जितने भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स हैं महंगे, उसके जो सॉफ्टवेयर, उसकी जो चिप वगैरह, आईसी चिप डिज़ाइन की जाती है तो उसमें चांदी का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट, चांदी से संबंधित कुछ फैक्ट देखेंगे कि भारत में चांदी की स्वतंत्र खानें नहीं पाई जाती हैं, क्योंकि जो चांदी का चांदी है, अयस्क है, वो सीसा और जस्ता के साथ हमेशा मिश्रित रूप में पाया जाता है। फिर बाद में जब इसका माइनिंग की जाती है उसके बाद इसे रिफाइंड करके अलग किया जाता है। भारत में सबसे अधिक चांदी का उत्पादन एवं भंडारण है वो राजस्थान में ही होता है, 99%। वो आपको पहले ही बता चुके हैं। कौन सी खान है? जावर खान। तो इसे चांदी के जेवरात और राजस्थानी महिला की इमेज हम दिमाग में रखेंगे। दुनिया में सबसे अधिक चांदी का उत्पादन कहाँ होता है? यदि विश्व भारत का यदि उत्पादन और भंडारण आए तो वो तो राजस्थान प्रथम राज्य हो गया, परंतु यदि विश्व का पूछा जाता है तो विश्व में सर्वाधिक चांदी का उत्पादन है जो अ, अ, मैक्सिको देश में होता है। मैक्सिको देश की जो चिहुआहुआ खान है वहाँ होता है। तो ये एक इस खान का नाम भी अक्सर पूछ लिया जाता है कि चिहुआहुआ खान किस लिए प्रसिद्ध है, तो वो अ, मैक्सिको में है एवं चांदी के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैग्नीज का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? तो मैग्नीज का सर्वाधिक उत्पादन है वो उड़ीसा राज्य में होता है। साथ ही हम ये याद रखेंगे कि जो उड़ीसा राज्य है वो तीन अलग अलग खनिजों के लिए भारत में प्रथम स्थान रखता है। तो आपको अक्सर क्वेश्चन में ऐसा भी पूछा जाता है कि उड़ीसा बॉक्साइट के लिए भारत में प्रथम राज्य कौन सा है, या क्रोमाइट उत्पादन में प्रथम राज्य कौन सा है, मैग्नीज में कौन सा है। तो इसकी छोटी सी trick याद रखेंगे, जो ऐसे याद रखेंगे। साथ में लोहा है, लोहा उत्पादन के लिए भी उड़ीसा प्रथम राज्य है। तो टोटल चार खनिज हैं, लोहा, मैग्नीज, क्रोमाइट और बॉक्साइट, जिसमें उड़ीसा संपूर्ण भारत में अपना प्रथम स्थान रखता है नवीनतम आंकड़ों के अनुसार। तो इसकी छोटी सी trick ऐसे याद रखेंगे कि लोहा, इसमें लोहा नहीं लिखा, आप लोहा भी जरूर इसमें ऐड कर लीजिए। लोहा है तो लोहे का बक्सा और एक क्रो मतलब कौआ, कौआ अपनी चोंच में दबा के क्या वो उड़ गया है, तो उसे गन से मार दिया है, उसे गन से मार दिया है। तो कैसे याद रखेंगे? लोहा, तो लोहे में प्रथम कौन सा है? ओडिशा है। लोहे का बक्सा, बक्सा मतलब बॉक्साइट, तो उसमें भी ओडिशा है। क्रो कौन लेके उड़ गया? क्रो मतलब कौआ, तो कौआ वो लोहे का बक्सा लेके उड़ गया, तो उसे क्या क्या कर दिया? गन से मार दिया। मैग्नीज, मैग्नीज में गन की साउंड आ रही है, तो इसे आप जरूर याद रखेंगे कि लोहा, बॉक्साइट, क्रोमाइट और मैग्नीज उत्पादन में भारत में सबसे प्रथम राज्य कौन सा है? ओडिशा है। और साथ में ये भी याद रखेंगे कि जो मैग्नीज, मैग्नीज के प्रमुख अयस्क हैं साइलोमेलिन और ब्रोनाइट, इसके प्रमुख अयस्क हैं। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में थोरियम का सर्वाधिक भंडार किस देश में है? तो ये भारत में है। आपको पता ही होगा जो यूरेनियम है या थोरियम है, ये नाभिकीय ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाता है। और हम जानते हैं कि इनको यूरेनियम और थोरियम को हम भविष्य का ईंधन भी बोलते हैं, क्योंकि इसकी बहुत ही कम क्वांटिटी में बहुत अधिक मात्रा में ऊर्जा का उत्पादन होता है। तो भारत, भारत का जो केरल है उसकी जो मोनोजाइट रेत है या मोनोजाइट बालू है, उसमें थोरियम भंडारण सबसे अधिक है, परंतु वर्तमान में इसका उत्पादन अधिक मात्रा में नहीं किया जा सका है। क्यों? क्योंकि भारत के पास अभी इतनी उन्नत तकनीकी नहीं आई है कि वो रेत से थोरियम का शुद्धतम रूप बहुत सस्ती कीमत पर प्राप्त कर सके। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरेनियम का उत्पादन किस राज्य द्वारा किया जाता है? तो यूरेनियम का उत्पादन है आंध्र प्रदेश द्वारा किया जाता है। आंध्र प्रदेश की जो जादूगोड़ा खान है वहाँ इसका सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है। और आपको पता ही है कि यूरेनियम का उपयोग जो नाभिकीय रिएक्टर होते हैं या परमाणु संयंत्र होते हैं उसमें किया जाता है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि, कि किन खनिजों को जुड़वा खनिजों की संज्ञा दी गई है? तो जो सीसा और जस्ता है इनको जुड़वा खनिजों की संज्ञा दी गई है। क्यों? क्योंकि जो सीसा और जस्ता हैं यह हमेशा भूगर्भ में साथ साथ ही पाए जाते हैं और जहाँ साथ ही चांदी भी इनके साथ पाई जाती है, तो सीसा, जस्ता, चांदी लगभग एक ही प्रकार की खदानों से इनका उत्खनन किया जाता है। राजस्थान की जावर खान है जो इसके लिए भारत में सबसे प्रसिद्ध है, इसलिए जस्ता और सीसा को जुड़वा खनिज कहते हैं। भारत में सबसे अधिक लोहे का उत्पादन किस राज्य द्वारा किया जाता है? तो सबसे अधिक लोहे का उत्पादन है, अभी हमने trick में देख ही चुके हैं कि लोहे का उत्पादन ओडिशा में किया जाता है। इसके अला इसके अलावा ओडिशा में चार अन्य अन्य खनिज भी हमने पढ़े थे कि लोहा, बॉक्साइड, क्रोमाइट और मैग्नीज। इसकी trick भी देखी थी, जरूर आप इसे याद रखेंगे। और ये नवीनतम आंकड़े हैं। भारत नेक्स्ट क्वेश्चन है जो भारत में पाया जाने वाला अधिकांश लौह अयस्क किस प्रकार का है?
तो आ, जो नीचे सारे ऑप्शन दिए गए हैं, हेमेटाइट, मैग्नीज, सिडेराइट, लिमोनाइट, ये सभी लौह अयस्क हैं। परंतु भारत में सर्वाधिक लौह अयस्क हेमेटाइट पाया जाता है। और हमें यह भी देखा हमने कि लोहा है वो ओडिशा में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुछ डिटेल देखेंगे लौह अयस्क से संबंधित। लौह अयस्क भारत का सबसे महत्वपूर्ण खनिज संसाधन है, क्योंकि हमें पता है लोहा है जो आधारभूत धातु के अंतर्गत आता है। इससे किसी भी देश का विकास लोहा, सीमेंट आदि पर टिका होता है। तो भारत का लौह उत्पादन में विश्व में चौथा स्थान है। और पहले स्थान पर कौन है? तो संपूर्ण विश्व में जो चीन है वह लौह उत्पादन में सबसे प्रथम स्थान पर है। साथ ही अपन देखा था सोना है, सोना धातु है वह भी चीन में सर्वाधिक पाई जाती है। इसलिए जो चीन है डेवलप्ड कंट्री है एक। तो फिर उसके नीचे कुछ फैक्ट देखेंगे। उसके बाद जैसे सबसे पहले चीन है, ऑस्ट्रेलिया है, ब्राज़ील और चौथे स्थान पर हम देख चुके कौन है, भारत है। तो भारत में लौह अयस्क सबसे अधिक उत्पादन ओडिशा राज्य में होता है, हम देख ही चुके हैं। परंतु कभी-कभी इनके उत्खनन के लिए प्रसिद्ध खानों का भी नाम आ जाता है कि कौन सी खदान इसके लिए प्रसिद्ध है। तो ओडिशा की है क्योंझर, बादाम की पहाड़ी और गुरु महसानी खान है, यह हम जरूर याद रखेंगे। यह ओडिशा में है और किस अयस्क के लिए प्रसिद्ध है? तो यह लो, लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। क्योंझर, क्योंझर, बादाम पहाड़ी और गुरु महसानी खान। फिर इसके बाद सेकंड स्थान पर जो छत्तीसगढ़ है वो उसकी बैलाडीला खान, डल्ली राजहरा खान, यह क्षेत्र हैं जो बैलाडीला और डल्ली राजहरा, यह भी लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध हैं। फिर उसके बाद कर्नाटक, कर्नाटक की कुद्रेमुख खान, बाबा बुदान की पहाड़ियाँ आपने ज़रूर सुना होगा और यहाँ से अक्सर ही क्वेश्चन आपने प्रीवियस ईयर के एग्जामों में आपने देखे होंगे। तो प्लीज़ इसको याद रखिए कि कर्नाटक की कुद्रेमुख खान, बाबा बुदान की पहाड़ियाँ हैं, लोह अयस्क के लिए प्रसिद्ध हैं और छत्तीसगढ़ की बैलाडीला, डल्ली राजहरा खदान प्रसिद्ध है लोहे के लिए और ओडिशा की क्योंझर, बादाम पहाड़ी और गुरु महसानी प्रसिद्ध है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, बैलाडीला खान किसके लिए जानी जाती है? मतलब बैलाडीला खान लोह से, से जो लौह अयस्क प्राप्त किया जाता है उसका निर्यात किस बंदरगाह से किया जाता है? तो विशाखापट्टनम से किया जाता है। आपको पता होगा जो विशाखापट्टनम आंध्रा में है उस पोर्ट से जापान के लिए जो अपने छत्तीसगढ़ की बैलाडीला खान से जो लोहा निकाला जाता है वह सीधा कहाँ निर्यात किया जाता है? तो विशाखापट्टनम पोर्ट से सीधा जापान निर्यात किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि कुद्रेमुख लौह अयस्क परियोजना किस राज्य में है? तो ये हम अभी देख चुके हैं, कर्नाटक में है और किसके लिए प्रसिद्ध है? लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि वर्तमान में सबसे अधिक कोयले का उत्पादन किस राज्य द्वारा किया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है छत्तीसगढ़ द्वारा किया जाता है। छत्तीसगढ़ का जो बस्तर क्षेत्र है वह कोयला उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। साथ में ये फ्रेंड्स जो इसमें अभी नवीनतम आंकड़े इसमें शामिल किए गए हैं और इससे फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, नवेली की खान किस कोयले के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो वो लिग्नाइट के लिए है। जो कोयला है, कोयले के चार प्रकार होते हैं, उसमें से नवेली की खान है जो वह लिग्नाइट के लिए प्रसिद्ध है। जो कोयले से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट देखेंगे कि कोयला एक ठोस कार्बनिक पदार्थ है जिसको जीवाश्म ईंधन के रूप में प्रयोग में लाया जाता है। कार्बन की मात्रा के आधार पर कोयला चार प्रकार के होते हैं, एंथ्रेसाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट और पीट। एंथ्रेसाइट होता है जो सबसे उत्तम क्वालिटी का कोयला होता है। इसमें जो कार्बन की मात्रा है लगभग पचासी से पंचा नब्बे प्रतिशत होती है। यह सबसे इफिशियंट कोयला होता है एंथ्रेसाइट। परंतु सेकंड नंबर का है जो बिटुमिनस, वह भारत में सबसे अधिक पाया जाता है। इसमें कार्बन की मात्रा है जो पैंसठ से पचहत्तर प्रतिशत होती है। ये आप जरूर याद रखिए, क्वेश्चन में पूछा जाता रहा है कि कार्बन की मात्रा कितने प्रतिशत होती है किस टाइप में। जो लिग्नाइट है, अभी हमने देखा इसका अन्य नाम भूरा कोयला भी है। इसमें कार्बन की मात्रा 45 से 55 प्रतिशत पाई जाती है। और जो सबसे निम्न क्वालिटी का कोयला होता है उसे पीट कोयला बोलते हैं। उसमें कार्बन की मात्रा केवल पैंतालीस पैंतालीस प्रतिशत पाई जाती है। तो ये हम जरूर याद रखेंगे। भारत में सबसे अधिक कोयले का उत्पादन छत्तीसगढ़ में होता है, अभी देखा बस्तर क्षेत्र में। और सर्वाधिक भंडारण की यदि बात करें तो कोयले का सबसे अधिक भंडारण झारखंड में है। इसकी प्रमुख खानें हैं जो झरिया झारखंड में है, रानीगंज पश्चिम बंगाल में है, सिंगरैनी यह तेलंगाना में है। इन खानों का नाम याद रखेंगे। फिर नेक्स्ट देखते हैं कि भारत में सबसे अधिक बॉक्साइट का उत्पादन किस राज्य द्वारा किया जाता है। तो हमने अपनी trick में ही देखा था, लोहे का बक्सा मतलब लोहा और बॉक्साइट ये सब उड़ीसा में पाया जाता है। बॉक्साइट एक धात्विक खनिज है और आपको पता ही होगा बॉक्साइट है जो एल्यूमिनियम का अयस्क है। भारत में ओडिशा बॉक्साइट के उत्पादन और भंडारण में दोनों में ही अपना प्रथम स्थान रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारत में खानों से तेल के भंडारण मुख्यतः किस प्रकार की चट्टानों में पाए जाते हैं? तो जो कच्चे तेल हैं या क्रूड ऑयल या पेट्रोलियम के जो भंडारण हैं वो अवसादी चट्टानों में पाए जाते हैं। हमने देखा चट्टानें तीन प्रकार की होती हैं, आग्नेय, अवसादी और कायांतरित। जो अवसादी चट्टानें हैं इसमें जो जीवाश्म ईंधन पाए जाते हैं, चाहे कोयला हो या पेट्रोलियम हो, तो यह अवसादी चट्टानों में पाए जाते हैं। फिर इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में खनिज तेल का उत्पादन सर्वप्रथम कहाँ से प्रारंभ किया गया? तो ये असम का डिगबोई क्षेत्र है, वहाँ से प्रारंभ किया गया। साथ ही हम ये भी याद रखेंगे कि असम का जो डिगबोई क्षेत्र है वहाँ माकुम तेल क्षेत्र बहुत प्रसिद्ध है और नाहरकटिया क्षेत्र भी असम में ही है और यह कच्चे तेल के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। तो ये फैक्ट हम ज़रूर याद रखेंगे, अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुंबई हाई और सागर सम्राट किससे संबंधित है? तो मुंबई हाई और सागर सम्राट है वो पेट्रोलियम उत्पादन से संबंधित है। ये नीचे इसकी इमेज आप देख सकते हैं। यदि वर्तमान में बात की जाए तो सबसे अधिक पेट्रोलियम का उत्पादन है वो मुंबई हाई से ही किया जाता है। आपने ज़रूर इसकी इमेज देखी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुजरात का महत्वपूर्ण तेल क्षेत्र कौन सा है? तो अंकलेश्वर क्षेत्र है वह सबसे महत्वपूर्ण तेल क्षेत्र है जो कि गुजरात में अवस्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम, आ, कुछ फैक्ट देखेंगे पेट्रोलियम से रिलेटेड कि भारत में पेट्रोलियम उत्पादन में सबसे महत्वपूर्ण योगदान अपतटीय क्षेत्रों का है, जहां से लगभग 66% है पेट्रोल का उत्पादन किया जाता है। फिर असम का जो डिगबोई क्षेत्र है उसको तेल नगरी के रूप में जाना जाता है। इससे पहले हमने यह भी देखा कि जो एशिया की प्रथम तेल रिफाइनरी की शुरुआत 1921 में असम से ही की गई थी। इसके साथ ही असम के हमने दो अन्य क्षेत्र माकुम तेल क्षेत्र और नाहरकटिया क्षेत्र भी पढ़े थे, इसे भी हम याद रखेंगे। और मुंबई से लगभग 176 किलोमीटर दूर खंबात की खाड़ी में स्थित है मुंबई हाई, जहां से देश का सर्वाधिक तेल उत्पादन किया जाता है। ये आप इमेज में देख ही सकते हैं ऊपर। फिर कुछ और फैक्ट देखेंगे कि भारत में खनिज विकास एवं सर्वेक्षण के लिए दो प्रमुख संस्थाएं प्रसिद्ध हैं जो समय-समय पर खनिजों के विकास और के लिए कार्य करती रहती हैं और आंकड़े जारी करती हैं। पहला है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, जिसका मुख्यालय कोलकाता में है, और दूसरा है भारतीय खनन ब्यूरो, जिसका मुख्यालय नागपुर में है। इस साथ में ये भी याद रखेंगे कि भारत के शीर्ष तीन खनिज उत्पादक राज्य कौन से हैं? तो राजस्थान, जो अभी नवीनतम आंकड़े 2021 के अनुसार राजस्थान है वह खनिज उत्पादन में सबसे प्रथम स्थान पर है, फिर ओडिशा द्वितीय स्थान पर है और आंध्रा तृतीय स्थान पर है।
साथ में तेल उत्पादन के लिए दो और क्षेत्र याद रखेंगे, ऐसबरिया, भाग्यम और मंगलम। ये राजस्थान के प्रमुख तेल उत्पादक क्षेत्र हैं। यह हाल ही के किसी एग्जाम में भाग्यम और ऐसबरिया नाम पूछा गया था, तो ये आप याद रखेंगे कि राजस्थान में है और तेल उत्पादन के लिए प्रसिद्ध हैं। अब thank you. यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप ज़रूर इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए है और ट्रिक के साथ चाहिए है तो आप प्लीज़ कमेंट में बताइए, उसे ज़रूर लाने का प्रयास किया जाएगा। और ये मेरा नया youtube channel है तो आप प्लीज़ इसे सपोर्ट कीजिए और इसमें आपको कंटेंट की गारंटी रहेगी और साथ में नवीन फैक्ट और ट्रिक को भी इसमें ऐड किया जाएगा। Thank you.